हलो गाइस, वेलकम टू पूरी पड़ाई तो अगर हम स्टार्ट करने वाले हैं CSS आउटलाइन, अगर आपको CSS में आउटलाइन बना लिए तो किस तरह से बना सकते हैं? An outline is a line draw around an element outside the border. This can be used to make an element stand out. यह जो line बनेगी आपकी, वो outside the border बनेगी, और आपका, this can be used to make an element stand out. Stand out का मतलब के ओभर के आना या फिर अलग से दिखना, तो यह अलग से आपको दिखेगी, मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से दिखेगी? A CSS outline property, specify the style, color and width of the outline. तो CSS outline जो property है, वो हम use करेंगे. उसके color देने के लिए, width देने के लिए, style देने के लिए. तो हम सबसे पहले style देख लिए हैं. The outline style property, specify the style of an outline. आपके पास काफी सारी styles हैं, आपे outline style property में काफी सारी styles हैं, सामने आप देख सकते हैं कि dotted style, dashed style, solid, double, groove, यह सब आप use कर सकते हैं. तो practically हम देख सकते हैं कि यह चीजे किस तरह वर्ग कर रही हैं, अभी हम practically एक example लेंगे. उसके लिए अपने notepad पर जाएंगे. Notepad पर सामने आपके पास एक छोटे सा example है. यहाँ पर आपका लिखा हुआ है style, जो कि starting CSS जब हम start करते हैं, तो style लगाते हैं और closing style लगाते हैं. इसके बाद जो मेरा h1 है, h1 में क्या दे रहा हूं, मैं सिर्फ एक छोटे सा border दे रहा हूं, इसके बाद हम outline लगाने start करेंगे. मैं इसको करता हूं, save, मैं इसे save कर रहा हूं, css outline.html से outline.html लगाना बहुत ज़रूरी है, ताकि आपकी जो file है, वो HTML पर convert हो जाए, .html लगाना इसलिए ज़रूरी है, save कर रहा हूं मैं इसे, save करने के बाद आप इसे खोल सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर जैसे इसे open करें मैं यहाँ पर, तो यह आपका border बन चुका है, आपर, अगर मैं इसे तोड़ा zoom करूँगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका border बन चुका है, आप border पर outline मना देखेंगे, तो उसके लिए अपने notepad पर जाएंगे, notepad पर आपको लिखना है, outline, style, और हम dotted लगाते हैं और इसको हम करते हैं, save, save करने के बाद इसे refresh करेंगे, और आप देख सकते हैं कि सामने आपके dotted style बन चुकी है, तो इस तरह से आप outline देच सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि outline आपको दे सकते हैं, इस तरह से, तो यह तो हो गई आपकी outline, next हम देखते हैं, outline का color, सकते हैं next हम outline का color देंगे outline color colon and हम इसे red देते हैं और इसको हम save करेंगे save करने के बाद से हम जैसे refresh करेंगे तो आप देख सकते हैं यह पूरा red हो चुका है तो इस तरह outline का color भी दे सकते हैं और last में हमारा outline width outline width property जिससे की आप width भी दे सकते हैं outline की जैसे 3 pixel 4 pixel 5 pixel तो इसको भी यह देते हैं outline width 4 pixel देते हैं यह आपर और इसके बाद हम इसे save करते हैं save करने बाद जैसे हम refresh करेंगे तो आप देख सकते width इसकी increase हो चुकी है तो इस तरह से आप beautiful styles और designing बना सकते हैं अपने CSS में with the help of CSS outline so I hope आपको CSS outline zone में आया होगा thank you guys meet me in the next video तब तक के लिए goodbye